हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, आज की जो लेटेस्ट न्यूज़ है आपकी बीएड एंट्रेंस के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है और इसमें एक आइडिया लग जाएगा कि किस जिले का जो कट ऑफ है कितना जा सकता है। और इसमें आज जो इसमें दिया है कि किन जिलों में सर्वाधिक आवेदन है, किन में सबसे कम। और आपको मालूम है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में लगभग जो है आपके गवर्नमेंट कॉलेज बराबर होते हैं, तो आपको आइडिया लग जाएगा कहाँ पे आवेदन कम है, यानी कि वहाँ की जो कट ऑफ है बहुत ही कम जाएगी। और जहाँ पे सबसे ज़्यादा आवेदन आए और वहाँ पे भी उतने ही कॉलेज है तो वहाँ की जो कट ऑफ है थोड़ी सी ज़्यादा जाती है, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा इससे। और साथ ही साथ हम बात करेंगे इसमें देखिएगा अंतिम जो 20 दिन है आप इसमें कैसे रिविजन करके आप जो है फ्री सीट ले सकते हैं बहुत ही आसानी से। अभी भी आपके पास समय है, क्योंकि आपका देखिएगा 20 दिन कम नहीं होते रिविजन के लिए आपका। और देखिएगा अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स नहीं बनाया तो उनके लिए भी हम इसमें बात करेंगे। और साथ ही साथ देखिएगा इसमें अलग-अलग आपके जो डिस्ट्रिक्ट की आपकी इसमें गवर्नमेंट और आपकी ये प्राइवेट सीट होती है, इनके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ देखिएगा आपका जो सिलेबस है आपको चारों सब्जेक्ट पे कैसे आपको अभी फोकस करना है अंतिम 20 दिनों में। और इसी के साथ साथ देखिएगा आपका अगर आप कला वर्ग से बीएड एंट्रेंस की तैयारी करें तो देखिएगा भैया आपका चक्षु पब्लिकेशन का ये आपका स्टडी गाइड बुक है और इसमें आपको पिछले 5 वर्षों के प्रश्न पत्र और 2700 सब्जेक्ट वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पिछले वर्षों के आपके जो प्रश्न पत्र है ना, ये आपके लिए बहुत ही जरूरी है इसमें, क्योंकि आपको एक आइडिया हो जाएगा इसमें कि आपका किस तरह का जो पेपर है वो आता है आपका। चलिए इसी के साथ साथ यहाँ पे देखिएगा आपका चक्षु पब्लिकेशन के स्टडी गाइड बुक के साथ साथ जो है यहाँ पे देखिएगा प्रैक्टिस सेट भी आता है आपका कला वर्ग के लिए। इसमें आपको 20 पेपर मिलने वाले हैं जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगे आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए। और ये बुक और आपका प्रैक्टिस सेट किसी भी बुक स्टोर से मिल जाएगा। अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी जाके आप इसको मंगा सकते हैं। और देखिएगा कि देखिएगा आपका पूरे यूपी के अंदर जो है आपकी 10,000 फ्री सीटें और 10,000 फ्री सीटें आपके अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में बटी होती है। और ये मान के चलिए कि लगभग हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक आपका गवर्नमेंट कॉलेज होता है, जिसमें कि आपका किसी में 100 सीट, किसी में 80 सीट, किसी में 90 सीट ऐसे होती है आपकी। वो आप देख लीजिएगा आपके डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीट है। अब यहाँ पे एक आइडिया आपको लग जाएगा, देखिएगा कि किन जिलों में कट ऑफ ज़्यादा जाने वाली और किन में आपकी जो है कम। देखिएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए जो है रिकॉर्ड आवेदन और यहाँ पे किन जिलों से जो आवेदन जो है आपके ज़्यादा आए आप इसमें देख सकते हैं। देखिएगा प्रयागराज में आपका 60,026 आवेदन सर्वाधिक आवेदन है, वाराणसी से 38,000 जो है 22 इसमें, जौनपुर से आपका 29,119, लखनऊ से भी आपका 26,335, आजमगढ़ से आपका 25,600 यहाँ पे जो है 99। इसके अलावा सबसे कम आया आपका देखिएगा भाई आपका श्रावस्ती से आया आपका केवल 490 आवेदन आए। आप ये मान के चले कि आपके आसपास अगर गवर्नमेंट कॉलेज होगा तो आपका कम नंबर पे भी आपका जो है यहाँ पे हो जाएगा, लेकिन आपको तैयारी आपको 300 प्लस की रखनी है पूरी, ठीक है। आप सबके बराबर है, ऐसा कुछ नहीं कि आप जो है आप नहीं पढ़े या आप जो है इसके अलावा देखिएगा हमीरपुर में आपका 1612, बलरामपुर में सोलह सौ तिरानवे, इसके अलावा यहाँ पे ललितपुर में 1844। आपको सीधा सीधा आइडिया होगा कि आपका किन जिलों में आपकी जो कट ऑफ है कम जाने वाली है। और देखिएगा जैसे मेरठ के अंदर है, देखिएगा मेरठ का डाटा यहाँ पे नहीं दिया, मेरठ के अंदर अकेला ऐसा एक यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है जिसमें कि आपके चार गवर्नमेंट कॉलेज है और यहाँ की जो कट ऑफ है पूरे यूपी के अंदर सबसे कम जाती है। और इसके अलावा देखिएगा गाजियाबाद की जो कट ऑफ है यहाँ पे भी कम जाती है, क्योंकि आपके देखिएगा जैसे यहाँ पे आपका सहारनपुर है, यहाँ पे इसके अलावा मुजफ्फरनगर, मेरठ है और यहाँ पे आपका गाजियाबाद है। तो यहाँ पे देखिएगा एक तरीके से केवल यहीं के स्टूडेंट ही तो अप्लाई करेंगे, या ऐसा थोड़ा है कि 700-800 किलोमीटर दूर के स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई करेंगे, केवल यहीं के स्टूडेंट अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे भी आपका सहारनपुर के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज है, मुजफ्फरनगर में लगभग आपकी 80 सीट है और आपकी मेरठ के अंदर लगभग 350 सीट, और यहाँ पे भी आपका ये केवल गर्ल्स के लिए आपका गाजियाबाद के अंदर यहाँ पे भी अच्छी खासी सीट है। तो यहाँ की जो कट ऑफ है सबसे कम जाती है। इसके अलावा मुरादाबाद वगैरह की भी बहुत कम गई थी पिछली बार भी आपकी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखिएगा प्रयागराज के अंदर जैसे आपका मान लीजिएगा और डिस्ट्रिक्ट हो गए, तो जैसे वाराणसी के अंदर आप ये देखिए कि कितने गवर्नमेंट कॉलेज है, तो हो सकता है कि ये लगभग बराबर और जिलों के बराबर ही वहाँ पे जो है सीटें होगी। तो यहाँ पे जब संख्या ज़्यादा हो जाएगी आपकी तो ऑटोमेटिक आपकी यहाँ पे जो कट ऑफ है थोड़ी सी हाई जाती। आपके कमेंट ये आते कि सर लखनऊ की कितनी जा सकती है, इलाहाबाद की कितनी जाएगी, तो आप खुद से आइडिया लगा लीजिएगा कि देखिएगा यहाँ के आवेदन कितने और यहाँ के आवेदन कितने। और आपको ये भी मालूम होगा कि आपकी देखिएगा पढ़ने वालों की जो संख्या देखिएगा प्रयागराज में, वाराणसी में आपकी बीएचयू आप वगैरह आपका, और इसके अलावा जौनपुर है, लखनऊ है, आजमगढ़, बहुत अच्छी तैयारी वाले स्टूडेंट यहाँ से अप्लाई करते हैं। तो ये है कि थोड़ा सा यहाँ पे आपको मेहनत करनी होगी, ठीक है। बाकी देखिएगा अगर आप जो है अच्छे से आपका 260 आपका 70 75 तक की आप तैयारी करते, चाहे किसी भी जिले से हो, तो आपका जो है गवर्नमेंट कॉलेज में आसानी से आ जाएगा। बाकी जैसे ये आपके जिले तो यहाँ पे बहुत ही आपकी कट ऑफ कम जाने वाली है, लेकिन आपको तैयारी जो है अपनी पूरी रखनी है देखिएगा इसमें। और आप जो है किसी जिले से हो तो आप जो है अंतिम आपके पास 20 दिन है, पॉजिटिव रह के तैयारी करिए। और जितना भी अभी तक आपने पढ़ा होगा पिछले 5 महीने, 6 महीने, 7 महीने में, उसका केवल और केवल आप रिवीजन करिए। और कम से कम आप मान लीजिएगा एक प्रैक्टिस सेट जरूर लगाए, एक या दो आपका हो सके तो दो लगाओ तो बेहतर रहेगा। और उसमें जैसे आप प्रैक्टिस सेट सोल्व करते हो आपका 200 के 200 क्वेश्चन आपके, ठीक है, तो उसमें मान लीजिएगा जीएस का पोर्शन है, जीएस के 50 क्वेश्चन है, उसको पहले उसको हल करते जाओ, पूरा पूरा मत करो चारों चारों ऑप्शन। उसमें ये देखो कि 50 में से आपका मान लीजिएगा स्कोर 40 आ रहा है, 42 आ रहा है, आपका 38 आ रहा है, तो आपके जो 8 से 10 क्वेश्चन है उनको ये देखो कि आपके कौन से टॉपिक से उनको फिनिश करो पहले आप, ठीक है। क्योंकि अब ऐसा समय है कि आप जो भी पढ़ते हो वो याद हो जाता होगा, बिल्कुल पक्की बात है। और थोड़ा सा ये चीज़ है, निगेटिविटी दिमाग से निकाल दो कि आपका जो है exam date आपकी बढ़ जाएगी, आपके अंतिम 20 दिनों में, आपके 10 दिनों में पढ़ लेंगे, ठीक है, तो एग्जाम टाइम पे पढ़ लेंगे, वो सब चीज़ें छोड़ दो आप। अगर आपको रिजल्ट बेहतर लेना है तो आपको ये जो अंतिम 20 दिन है पॉजिटिव रह के तैयारी करनी है। बाकी ये सब चीज़ें छोड़ दीजिएगा, फ्रेंड की तैयारी ज़्यादा है मेरी कम है, ठीक है, ये सब चीज़ें छोड़ो। इसके अलावा देखिएगा ये आपके कुछ यहाँ पे देखिएगा ये डिस्ट्रिक्ट है, देखिएगा जैसे आपका बरेली है, आपका बदायूं है, शाहजहानपुर है, आपके पीलीभीत, यहाँ पे भी देखिएगा बहुत ही कम आपके आवेदन आए। अमरोहा वगैरह में आपके उनहत्तर सौ छब्बीस है, बिजनौर में चौरानवे सौ छियासी है, ठीक है। आप जो अच्छे से तैयारी करिए। जैसे आपका ये जो है सीसीएस यूनिवर्सिटी आपकी मेरठ, इसमें देखिएगा ये आपके जो एडिड कॉलेज है ना, एडिड और आपके गवर्नमेंट, यहाँ पे ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में है, शायद जो है आपका सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ और आपके गाजियाबाद के अंदर है आपके जो कॉलेज है आपके, ठीक है। और इनमें भी देखिएगा कितनी कितनी सीटें यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका इसमें बयालीस सीटें आपकी जो है आपका आर्ट्स और कॉमर्स यानी कि आपका इनकी है। इसके अलावा साइंस और आपका एग्रीकल्चर की यहाँ पे जो है अट्ठारह इसमें, तो काफ़ी काफ़ी इनमें सीटें हैं। तो आप देखिएगा इनकी फ़ीस भी देख सकते हैं। इसकी आपकी जो पहला ये कॉलेज है आपका मेरठ के अंदर, ये इसकी पाँच हज़ार है, इसकी बाईस सौ चौंतीस है, इसकी तीसरे नंबर का जो है आपकी ग्यारह सौ तेईस रुपये केवल आपकी फ़ीस है इसमें। अच्छे से मेहनत करिए। इसके अलावा देखिएगा जेवी जैन आपका जो कॉलेज है सहारनपुर के अंदर, इसमें कितनी सीट है, अट्ठारह सीट है इसमें आपका जो है आपका आर्ट्स और कॉमर्स की, बाकी साइंस और एग्रीकल्चर की इसमें सात सीट है, तेईस सौ सत्ताईस रुपये इसमें जो है आपकी फ़ीस है। बाकी ये देखिएगा जैसे सेल्फ फाइनेंस है, इनकी जो फीस होती है ना देखिएगा इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये ये दिया है सीधा सीधा आपका इसमें। ऐसे ही अपने आप डिस्ट्रिक्ट का देखिएगा गवर्नमेंट जो सीट है आपकी उनको देखे कितनी सीट है, आप पॉजिटिव रह के तैयारी करिए। ये छोड़ दीजिएगा कि ज़्यादा जो है आवेदन कहाँ से, वो चीज़ें छोड़िए आप इसमें। देखिए जैसे आपका यहाँ पे ये सिलेबस है आपका, देखिएगा फर्स्ट पेपर में आपका जीके और Hindi है, तो आप देखिए बहुत ही ज़्यादा फोकस करिए। फर्स्ट पेपर तो ये कि आपका बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग है, आराम से आप जीएस के अंदर 40, 42, 43 तक आप स्कोर कर सकते हैं। बाकी Hindi के अंदर तो आप 45, ठीक है, बयालीस पैंतालीस तक आप स्कोर कर सकते हैं। तो आपको इसमें रेगुलर प्रैक्टिस करनी है, रोज आपको कम से कम दो प्रैक्टिस सेट इसका सोल्व करना है। जो क्वेश्चन गलत हो, मान लीजिएगा Hindi के अंदर 10 से 12 टॉपिक है, आप 50 क्वेश्चन सोल्व करोगे, कम से कम हर एक टॉपिक से आपको जो है छः से सात सात क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में भी। तो आपको कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ना है कि आपका संधि समझ नहीं आ रही तो इसको छोड़ दो भाई, बहुत ईजी है हर एक टॉपिक Hindi का आपका। प्रैक्टिस करोगे आप बुक से भी, आप जो है प्रैक्टिस सेट से आप सोल्व करोगे तो बहुत ही अच्छा आपका रिजल्ट आएगा इसमें। इसके अलावा देखिएगा रीजनिंग का यह है कि रीजनिंग आप जब करोगे आप प्रैक्टिस रोज तो आपका स्कोर इसमें आएगा, क्योंकि बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं कि आपका इसमें ज़्यादा कठिन पूछा जाता है इसमें। और सब्जेक्ट में देखिएगा आप फाइनल ईयर में होगे, बीएससी बीकॉम जो भी आपने बीए किया होगा इस बार, तो आप इसका फाइनल ईयर का सिलेबस आपका कंप्लीट होगा, लेकिन आपको फर्स्ट ईयर और आपको जो है सेकंड ईयर का भी सिलेबस आपको एक बार देख लेना है, चार से पाँच दिन लगा के अच्छे से नोट्स निकालिए उससे, और टारगेट रखिएगा कि आपका जो है 400 में से कम से कम आपका जो है 300 तक की आपकी तैयारी हो इसमें, ठीक है। बाकी तो आपकी कट ऑफ तो हर बार आपकी 200, पिछली बार तो 220, 230, 235 गई थी, लेकिन इस बार थोड़ा सा ज़्यादा उम्मीद है, तो आप टारगेट रखिए कि मुझे 270, 275 लाना है बस, ठीक है।
और जैसे आप मान लीजिएगा प्रैक्टिस सेट सोल्व करते हैं या बुक से पढ़ते हैं तो जो भी क्वेश्चन आपसे गलत होता है तो आप जो है आठ से दस पेज वाइट ऐसे रखिए जिनमें वो क्वेश्चन आप डाल दो सीधा सीधा। मान लीजिएगा आपका जो है विधानसभा से कोई क्वेश्चन है आपसे गलत हो जाता है, उसकी आइए तो विधानसभा लिखो, पाँच वर्ष लिख दो ऐसे, ठीक है। तो ऐसे आपको नोट्स बनाना है, ऐसा नहीं कि विधानसभा के लिए कितनी आयु होनी चाहिए पाँच वर्ष, इतना बड़ा नहीं लिखना है। पॉइंट टू पॉइंट जैसे हमारे नोट्स है और टेलीग्राम पे बहुत सारे आपके नोट्स डाल दिए गए हर एक सब्जेक्ट के, वहाँ से आप नोट्स बना लीजिएगा। इसके अलावा जो भी हमारी वीडियो अपलोड है, ठीक है, सत्तर से ज़्यादा वीडियो अपलोड है, उनको स्पीड से देखिए, बहुत ज़्यादा आपको फायदा होगा। और संडे में जो एग्जाम हुआ ना उसमें इतना ईजी क्वेश्चन पूछे हैं आपके, पॉलिटी से, ज्योग्राफी से, हिस्ट्री से आपके, ठीक है। तो ये है कि आपका मान लीजिएगा भाषा का पूछा था, भाषा की अनुसूची क्या है, इसमें दल बदल की अनुसूची क्या है, शपथ ग्रहण की अनुसूची क्या है। का जो संडे में एग्जाम हो उसमें पूछा था कि आपका उनहत्तरवां संविधान संशोधन किससे आपका दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया, छियासीवां संविधान संशोधन पूछा। इन पे सभी पे आपके अच्छे से टॉपिक डाले गए, आपके अंतरिम सरकार से क्वेश्चन था, आप उनको देखिए एक बार, बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी इससे। और जैसे आपके ये संविधान के हमारे जो शॉर्ट नोट्स थे आपके, इसमें बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेगी। इन पे देखिएगा हर एक पे टॉपिक वाइज वीडियो भी है और आपके पीडीएफ आपके टेलीग्राम पे काफ़ी बार जो है डाले गए आपके, ठीक है। तो आप इनको देखिएगा, वीडियोस आप देखिए, स्पीड से देख लीजिएगा, आपको समझाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही ईजिली आपके ट्रिक बेस आपको जो है इसमें समझाया गया पूरा। इसके अलावा देखिएगा जैसे आपका भाग से क्वेश्चन पूछा गया था इस बार, ठीक है, मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, नीति निदेशक तत्व, सभी से क्वेश्चन पूछे गए आपके। देखिएगा ये क्वेश्चन है जो है इसमें पूछा गया था, डायरेक्ट आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको ये नहीं सोचना कि लेवल क्या आएगा, भाई ये है कि आप तैयारी करिए, टॉपिक वाइज फोकस करिए उसको। मान लीजिएगा अभी तक आपने कोई भी टॉपिक वाइज तैयारी नहीं की तो आप जो क्लास डाली गई है पैंतीस से चालीस क्लास, उनको आप देखिए स्पीड से, और आपके पास जो भी आपका बुक होगा या प्रैक्टिस सेट होगा उससे आप अभ्यास करिए, हर एक क्वेश्चन को पढ़ते जाइए। जो क्वेश्चन मान लीजिएगा आपसे नहीं होता उसको आप व्हाइट पेपर पे लिख लीजिएगा, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि आपके जो क्वेश्चन आप छोड़ देते हो वो क्वेश्चन आपका एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है। बाकी देखिएगा कोई आपका डाउट्स है किसी भी सब्जेक्ट को लेके, किसी भी टॉपिक को लेके, तो आप जो है कॉल कर सकते हैं। हमारा जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, आप देखिएगा टेलीग्राम पे आप मैसेज कर सकते हैं, आपको इसका रिप्लाई किया जाएगा। और ये है कि जो अंतिम समय इसमें अच्छे से पॉजिटिव रह के तैयारी करिए, बाकी रिजल्ट बेस्ट रहेगा आपका।